Hey guys, कैसे हो आप सब? मैं आपकी दोस्त पूजा और welcome back to my channel friends. आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छा टॉपिक लेके आई हूँ, क्योंकि आपने ही क्वेश्चन पूछा था मुझसे, मैं उसका आंसर लेके आई हूँ। आप बिना मेकअप किए भी कैसे अच्छे दिख सकते हो, कैसे ग्लोई दिख सकते हो, मैं आपको वही बताने वाली हूँ। आज आपके साथ शेयर भी करूँगी आपको क्या करना चाहिए आपकी स्किन अच्छी रहने के लिए, अच्छी दिखने के लिए, young लुकिंग glowing skin कैसे रह सकती है, कैसे दिख सकती है, मैं आज आपका उसी क्वेश्चन का आंसर लेके आई हूँ फ्रेंड्स। लेकिन जो भी मैंने कहा है उसे आपको फॉलो ज़रूर करना है, क्योंकि डेली आप जब इसे फॉलो करते हो फ्रेंड्स तभी आपको इसका अच्छा रिजल्ट दिखेगा। क्योंकि नहीं तो क्या होगा फ्रेंड्स, आप वन टाइम यूज़ करके इसका रिजल्ट आपको नहीं मिलेगा। आप जिस इसे कंटिन्यूसली फॉलो जब करोगे, वन मंथ तक कम से कम कीजिए, आपको रिजल्ट अच्छा दिखेगा। आपको डेली रूटीन में डे और नाइट दोनों टाइम मॉर्निंग स्किन केयर और नाइट की स्किन केयर को नहीं भूलना है फ्रेंड्स। आपको आप दिन भर की हमारे स्किन पर धूल मिट्टी जो बैठती है ना, उसे हमें रिमूव करना पड़ता है सोने से पहले। तो आपको क्या करना है, नाइट स्किन केयर रूटीन और मॉर्निंग स्किन केयर रूटीन को फॉलो करना है। आपको नाइट में क्या करना चाहिए और मॉर्निंग में क्या करना चाहिए, इसका मैंने वीडियो डाला है। अगर आपने नहीं देखा तो आपको उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप उसे भी चेक कर सकते हो फ्रेंड्स। फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन ज़रूर क्लिक कर देना। सबसे पहले मैंने यहाँ पे आपको मैंने फेस को वॉश कर दिया, आप देख सकते हो मैंने कोई भी मेकअप नहीं किया है। फेस को अच्छी तरह क्लीन करना है आपको, जो आपको अच्छा फेस वॉश लगता है उसी से क्लीन कीजिए। विंटर के सीज़न में हमें साबुन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए फ्रेंड्स। आपको किसी भी फेस वॉश का आपके पास जो भी हो, आपकी स्किन के टाइप्स के अनुसार आपको फेस वॉश यूज़ करना चाहिए, या फिर आप घरेलू रेमेडी यूज़ कर सकते हो तो उसे भी यूज़ कर सकते हो। मैंने फेस को वॉश कर दिया है, उसके बाद मैं यहाँ पे लगाऊंगी टोनर। अगर आप, मैं टोनर के दो तीन ऑप्शन देती हूँ आपको। देखो फ्रेंड्स, मेरे पास तीन है, आप इसमें से कोई भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास नहीं है टोनर तो आप रोज़ वाटर का भी यूज़ कर सकते हो। टोनर लगाने से क्या होगा फ्रेंड्स, मैंने आपके आपको बहुत बार बताया है कि टोनर लगाने से हमारे जो भी ओपन पोर्स होते हैं वो मिनिमाइज हो जाते हैं फ्रेंड्स। हमारे हम मुंह धोने के बाद हमारे जो पोर्स होते हैं वो खुल जाते हैं, तो हमें उसे क्लोज करना पड़ता है, तो हमें टोनर लगाने की बहुत ज़रूरत है। उसके बाद आपको कोई भी सीरम यूज़ करना है फ्रेंड्स। ये देखो मेरे पास दोनों दिखा रही हूँ मैं आपको, टू ऑप्शन दे रही हूँ, आप किसी का भी यूज़ कर सकते हो। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको ज़्यादा नहीं लेना है, टू ड्रॉप लेने हैं।
आप देख सकते हो फ्रेंड्स, सीरम लगाने के बाद आपके चेहरे पर कितना ग्लो आता है। आपको सीरम क्यों यूज़ करना है फ्रेंड्स? हमारे स्किन पर जो भी प्रॉब्लम होती है वो सीरम यूज़ करने से धीरे धीरे कम हो जाती है और हमारी स्किन ग्लो करने लगती है, हमारी स्किन हाइड्रेट रहती है और ज़्यादा मॉइस्चराइजर रहता है। और हम जब भी मेकअप करते हैं ना फ्रेंड्स, वो स्मूथ अच्छी तरह हमारे स्किन पर लगता है और अच्छा दिखता है, इसलिए हमारी स्किन ब्लैक भी नहीं पड़ती मेकअप करने के बाद। तो आपको इसलिए सीरम यूज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सीरम हो या फेशियल ऑयल कोई भी आप यूज़ कर सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है फ्रेंड्स, मॉइस्चराइज़र का यूज़ करना है। मॉइस्चराइज़र क्या करता है फ्रेंड्स, हमारे स्किन को हाइड्रेट करता है और स्किन मॉइस्चराइज़र अच्छी तरह रहेगी तभी हमारी स्किन अच्छी तरह ग्लो करेगी। तो मैंने यहाँ पे बायोटिक की मॉइस्चराइज़र यूज़ किया है। ये क्या करता है फ्रेंड्स, हमारे स्किन को अच्छी तरह मॉइस्चराइज़र करता है, वाइटनिंग और ब्राइटनिंग भी करता है। आप कहोगे कि दी आप बस हमेशा ही यही मॉइस्चराइज़र क्यों यूज़ करते हो, क्योंकि ये वन ऑफ द बेस्ट है फ्रेंड्स। आप इसे यूज़ करके देखिए, आपको भी रिजल्ट अच्छी तरह मिल जाएगा। बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइज़र क्रीम है ये। आपको लगाने के बाद इसका यूज़ रिजल्ट पता चलेगा। आप इसे डे और नाइट टाइम के skincare routine में शामिल कर सकते हो। को लास्ट स्टेप क्या होगा हमारा, हम दिन में दिन भर जो धूप में जाते हैं बाहर, दिन भर हमारे स्किन पर धूल मिट्टी प्रदूषण जो जमा हो जाती है उसे हमें हमें प्रोटेक्ट करना पड़ता है हमारे स्किन को इससे। तो हमें क्या करना पड़ता है फ्रेंड्स, डेली आपको डेली बेसिस पे बाहर जा रहे हो, अगर नहीं भी जा रहे हो तभी भी आपको थोड़ा सा हल्का सा भी आपको सनस्क्रीन लगाना चाहिए। हम आप कहेंगे कि अब विंटर का सीज़न है, क्यों ज़रूरत है इसकी, या समर का सीज़न हो फ्रेंड्स, आपको इसे डेली हल्का सा लगा लेना चाहिए, क्योंकि जब भी हमारे चेहरे पर बाहर की धूप पड़ जाती है तो हमारी स्किन जो होती है ना फ्रेंड्स डैमेज होना स्टार्ट हो जाती है। तो आप डेली आपको सनस्क्रीन यूज़ करना ही चाहिए फ्रेंड्स, उससे हमारी स्किन और अच्छी रहती है, हमारी स्किन पर कोई डैमेज नहीं होता। तो मैंने यहाँ पे और अब देखो फ्रेंड्स, स्किन पर कोई भी मेकअप नहीं किया है, फिर भी आप स्किन देख सकते हो कितनी अच्छी तरह ग्लो कर रही है।
एक बार लगाने के बाद आपको स्किन ऐसे दिख रही है तो आप डेली इसे यूज़ कर सकते हो तो आपको कैसा रिजल्ट दिखेगा। सो friends आपको क्या करना है, लेकिन डेली मॉर्निंग और नाइट स्किन केयर यही रखनी है आपकी। अगर आपको रात को समय है तो आपको सिर्फ सनस्क्रीन अवॉइड करनी है, बाकी की सारे स्टेप को फॉलो करना है फ्रेंड्स। आपको रिजल्ट दिखेगा, लेकिन कंटिन्यूसली जब आपको इसका जो भी बताए वो कंटिन्यूसली आप यूज़ करोगे उसके बाद ही आपका रिजल्ट दिखेगा। और इसके बाद आप मेकअप करते हो तो और अच्छा दिखेगा फ्रेंड्स। अगर आपकी स्किन अच्छी ग्लोई दिखना चाहते हो तो आपको इसी स्टेप को फॉलो करना है। आपकी स्किन हमेशा के लिए young रहेगी, ग्लोई दिखेगी और फ्रेश रहेगी फ्रेंड्स, अगर आपने इसे फॉलो किया तो। सो friends आज का वीडियो यही था। अगर आपको हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और फ्रेंड्स मैंने इसी मेकअप, इसी बेस को रख के मेकअप किया था, अगर उसकी वीडियो भी आपने नहीं देखी तो उसे भी देख सकते हो। मैंने उस, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप उसे भी चेक कर सकते हो।